हेलो बच्चों, welcome back to my channel. मेरा नाम जगदीप है और इस वीडियो सीरीज़ में हम बात कर रहे हैं ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस की। पिछले वीडियो में हमने Slope of Budget Line के बारे में पढ़ा था। इस वीडियो में हम बात करेंगे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की। बच्चों, अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिएगा, क्योंकि ये video series is nearing its end और जैसे ये वीडियो सीरीज़ ख़त्म होंगी मैं अपने Facebook चैनल पर नोट्स और क्विजेस रिलीज़ करूँगी जो आप डेफिनेटली मिस नहीं करना चाहोगे। ठीक है, तो बच्चों बढ़ते हैं लेक्चर में। तो अब हम बात कर रहे हैं कंज्यूमर इक्विलिब्रियम की अंडर indifference curves analysis. अब कंज्यूमर इक्विलिब्रियम क्या होता है? सो कंज्यूमर इक्विलिब्रियम बेसिकली वो सिचुएशन है जहाँ कंज्यूमर अपनी मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन अटेन कर पा रहा है और उसकी कोई इंटेंशन नहीं है, उसका कोई ख्वाहिश नहीं है कि वो अपनी इस मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन वाली सिचुएशन को चेंज करे, गिवन that कि दोनों कमोडिटीज़ की प्राइसेस फिक्स्ड हैं और उसकी इनकम भी। ठीक है, तो इसे इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? A situation in which a consumer derives maximum satisfaction with no intention to change it subject to given prices and his income. इसके बेसिस पे हमारे पास कुछ अजम्पशंस आ जाते हैं। अजम्पशंस क्या-क्या हैं? कुछ एक अजम्पशंस तो हमारे यूटिलिटी एनालिसिस में कांस्टेंट रहे हैं, जैसे कि कंज्यूमर रैशनल है, उसका एजेंडा जो है अपनी सेटिस्फैक्शन मैक्सिमाइज करने का है। कंज्यूमर की जो दोनों कमोडिटीज़ हैं जो कंज्यूमर ख़रीद रहा है उनकी प्राइसेस कांस्टेंट रहेंगी, क्योंकि अगर प्राइसेस चेंज होंगी तो उसका बिहेवियर भी चेंज होगा और ये वाला जो सिचुएशन है ये नो लॉन्गर वैलिड होगा। ठीक, कंज्यूमर को मार्केट में जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज मिल रही हैं उन सब के प्राइसेस के बारे में अवेयरनेस है, उसे नॉलेज है। मार्केट में परफेक्ट कंपटीशन है। परफेक्ट कंपटीशन एक मार्केट स्ट्रक्चर है। जिन बच्चों ने मार्केट स्ट्रक्चर्स पढ़े हैं उन्हें परफेक्ट कंपटीशन के फीचर्स पता होंगे। गुड्स डिविजिबल हैं। डिविजिबल का मतलब हम गुड्स की क्वांटिटीज़ को घटा बढ़ा सकते हैं एंड इसी वजह से कंज्यूमर अपनी जो इनकम है वो स्मॉल क्वांटिटीज़ में स्पेंड कर सकता है। ठीक है, अब हम देखते हैं कंज्यूमर इक्विलिब्रियम के कंडीशंस क्या हैं। बेसिकली कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को फुलफिल करने के यहाँ पर ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस में दो कंडीशंस हैं। तो पहली कंडीशन है MRS XY is equal to the price ratio which is PX over PY. जिन बच्चों ने इन दोनों कॉन्सेप्ट्स के वीडियोस नहीं देखे हैं पहले आप उन वीडियोस को देखो, क्योंकि जब तक आपको ये नहीं पता है ये कॉन्सेप्ट आपके समझ में नहीं आएगा। इन वीडियोस के लिंक्स आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएंगे। ठीक है, बढ़ते आगे, तो हमारी पहली कंडीशन क्या है कि भाई marginal rate of substitution X Y price ratio से इक्वल होना चाहिए। सो, ये जो सेगमेंट्स हैं ये बेसिकली ये इंडिफरेंस कर्व का स्लोप है और ये जो है ये बजट लाइन का स्लोप है। अब इसकी डिटेल्स में मैं यहाँ पे नहीं जाऊँगी, इन दोनों कॉन्सेप्ट्स के वीडियोस बने हुए हैं और इनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अब हम बढ़ते हैं कि ये जो सिचुएशन है ये M R S equals to P X upon P Y, ये क्या है, ठीक है। सो इस कंडीशन में ये जो डायग्राम है यहाँ पे, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि हमारी कमोडिटीज़ दोबारा से वही हैं, चॉकलेट्स एंड पिज़्ज़ा स्लाइसेस। अब यहाँ पे हमारी बजट लाइन है ए बी एंड हम देख रहे हैं इस डायग्राम में कि हमारे पास तीन इंडिफरेंस कर्व्स इस डायग्राम में हैं, I C, I C one and I C two. And कुछ एक पॉइंटर्स हैं जो मैंने यहाँ मार्क कर रखे हैं, नेमली एम, क्यू, ई, आर और एन, ठीक है। आप सभी को ये पॉइंट्स बहुत क्लियरली दिख रहे होंगे। अब हम देखने की कोशिश करते हैं कि ये जो कंडीशन है ये किस पॉइंट पर वैलिडेट हो रही है या प्रूव हो रही है, ठीक है। सो ये जो पॉइंट है एम और क्यू, अब हमें पता है कि कोई भी पॉइंट जो बजट लाइन पे है वो ये इंडिकेट करता है कि कंज्यूमर ने अपनी पूरी इनकम खर्च की है। बट इन पॉइंट्स पर पॉइंट एम और पॉइंट क्यू पर ये जो सिचुएशन है ये इक्विटी वाली सिचुएशन प्रिवेल नहीं करती, क्योंकि यहाँ पर जो सिचुएशन प्रिवेल करती है वो ये है, M R S X Y is greater than P X over P Y, यानी कि इस कंडीशन में कंज्यूमर कमोडिटी एक्स यानी कि पिज़्ज़ा स्लाइसेस के लिए अभी भी पे करने के लिए विलिंग है। कितना पे करने के लिए विलिंग है? जिस प्राइस पे पिज़्ज़ा स्लाइस मार्केट में मिल रहा है उस प्राइस से ज़्यादा पे करने के लिए कंज्यूमर विलिंग है एंड इसी वजह से कंज्यूमर एक्स की क्वांटिटी बढ़ाएगा। कमोडिटी एक्स क्या है? पिज़्ज़ा स्लाइसेस, यानी कि वो कमोडिटी एक्स की क्वांटिटी बढ़ाएगा, वो ज़्यादा बाय करेगा। और अगर वो ज़्यादा बाय कर रहा है तब जा कर के MRS जो है वो गिरना शुरू होगा एंड इवेंचुअली वो इक्वेट हो जाएगा पी एक्स पी वाई से, ठीक। तो ये जो सिचुएशन है एम और क्यू पर, यहाँ पर इक्विटी अटेन नहीं हुई है। अब दूसरे पॉइंटर्स देख लेते हैं, points R and N. R and N पे जो सिचुएशन है वो भी इक्विटी वाली नहीं है, क्योंकि आर और एन पर एम आर एक्स जो है वो छोटा है less than P X over P Y. अब इस कंडीशन में कंज्यूमर मार्केट में जो कमोडिटी एक्स की प्राइस चल रही है उससे कम पे करने की विलिंगनेस रखता है, यानी कि वो उतनी प्राइस पे करने के लिए रेडी नहीं है। इसी वजह से वो कमोडिटी एक्स की कंजम्पशन कम करेगा और जैसे ही वो कमोडिटी एक्स की कंजम्पशन कम करेगा MRS जो है वो इंक्रीज़ होना शुरू होगा एंड धीरे धीरे वो इक्वेट हो जाएगा P X over P Y से। अब हम देखते हैं पॉइंट ई, जो हमारा पॉइंट अभी तक हमने टच नहीं किया है। पॉइंट ई पर हमारी IC2 बजट लाइन को टेंजेंट है, ये यहाँ पे दिख रहा है, ये वाला सेगमेंट, यहाँ पे ये टेंजेंसी है। टेंजेंसी का मतलब क्या है? बजट लाइन को इंडिफरेंस कर्व हल्का सा टच कर रहा है, दैट्स इट। सो इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, पॉइंट ई पर जो स्लोप है किसका, IC कर्व का, is equal to slope of budget line. अब स्लोप ऑफ IC कर्व क्या होता है, ऊपर जो हमने ब्लू में लिख रखा है, marginal rate of substitution X Y, and slope of budget line क्या होता है, price ratio P X over P Y. अब यहाँ पे ये इक्वेट क्यों हो रहा है, क्योंकि इस पर्टिकुलर पॉइंट के आगे अगर कंज्यूमर जाता है, मान लो, तो ये F वाला जो पॉइंट है, ये वाला जो F पॉइंट है, यहाँ पर कंज्यूमर नहीं पहुँच सकता क्योंकि उसकी बजट लाइन का जो मैक्सिमम दायरा है वो यहाँ पे है, है ना। तो अगर वो IC3 पे जाना भी चाहे तो वो नहीं जा सकता जब तक कि उसकी इनकम ना बढ़ जाए, तब तक वो IC3 पे नहीं जा सकता। तो ये जो पॉइंट है ये अनअटेनेबल है, ये उसके बजट से ही बाहर है। प्लस हमने एक इंडिफरेंस मैप का कॉन्सेप्ट पढ़ा है, ये मेरे यूट्यूब वीडियोस पे आपको नहीं मिलेगा, रील्स में मिल जाएगा INSTAGRAM के, ठीक है। सो इंडिफरेंस कर्व मैप्स का जो फंडा है वो क्या है कि भाई जैसे जैसे कंज्यूमर अपनी इंडिफरेंस कर्व में ऊपर जाएगा वैसे वैसे उसकी सेटिस्फैक्शन जो है वो इंक्रीज होगी, है ना। तो पॉइंट एम और पॉइंट एन सबसे लोएस्ट इंडिफरेंस कर्व पे लाई कर रहे हैं, which is I C. Likewise point R और पॉइंट क्यू लाई करते हैं IC1 पे, जो IC से तो ऊपर है पर IC2 से अभी भी नीचे है। और पॉइंट ई जो है ये मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन कंज्यूमर को दे पा रहा है क्योंकि ये हाईएस्ट इंडिफरेंस कर्व है जो कि कंज्यूमर के गिवन बजट में अफोर्ड किया जा सकता है, ठीक। तो कंज्यूमर IC2 पर अपनी मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन अटेन कर सकता है क्योंकि ये उसके गिवन बजट लाइन के अंदर है, गिवन बजट के अंदर है, ठीक।
ये हमारी condition number one. Condition number two कहती है कि भाई हमारा जो MRS है वो डिमिनिश होना चाहिए कंटिन्यूसली। ये बन गया हमारा इंडिफरेंस कर्व। अब यहाँ पे हमने जो सेकंड कंडीशन है वो ये कही थी कि भी MRS जो है वो डिमिनिश होना चाहिए। सो ये जो ये जो स्लोप है इंडिफरेंस कर्व का, इसी स्लोप की वजह से MRS जो है वो डिमिनिश होगा। डिमिनिश होने का मतलब क्या है? अब डिमिनिश क्यों हो रहा है और MRS डिमिनिश होने की वजह से ये जो स्लोप है ये क्यों आ रहा है, इसकी वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ जाके देख लीजिएगा। बट कहने का मतलब अब ये है कि MRS अगर डिमिनिश हो रहा है तो ही हम कंज्यूमर की इक्विलिब्रियम वाली सिचुएशन पे पहुँचेंगे। हमें कॉन्वेक्स इंडिफरेंस कर्व चाहिए, ठीक है। और ये जो सेगमेंट है ये यहाँ पे टेंजेंट हो रही है। अब कई सारे बच्चे जो हैं वो ये पूछते होंगे कि कॉन्केव कर्व में टेंजेंसी क्यों नहीं आ सकती, टेंजेंसी तो उसमें भी आ जाएगी। मान लो अगर हम कहें कि ये अगर हम कर्व बना दें तो टेंजेंसी तो इसमें भी आ रही है, पर ये वाला IC कर्व जो है पिंक में जो मैंने लिखा है वो हमारे सेगमेंट का हिस्सा क्यों नहीं बन सकता? क्योंकि ये जो ये जो कर्व है, ये वाला कर्व, इसे हम बोलते हैं कॉन्केव कर्व। क्या बोलते हैं इसको, मैं यहाँ लिख देती हूँ, इसको हम बोलते हैं कॉन्केव कर्व। और इस कॉन्केव कर्व के हिसाब से marginal rate of substitution increase होगा, डिक्रीज नहीं। सो ऑर्डिनल यूटिलिटी एनालिसिस क्या बोलती है कि भाई कंज्यूमर दो कमोडिटीज़ लेगा और अगर उसे एक कमोडिटी की कंजम्पशन बढ़ानी है तो दूसरी की कंजम्पशन कम करनी ही होगी, राइट। सो वो जो सेगमेंट है वो हम सिर्फ एक कॉन्वेक्स कर्व में ही अटेन कर सकते हैं और जो सैक्रिफाइस रेशो है वो हर एडिशनल स्टेप पे कम होता चला जाएगा, उसे हम बोलते हैं MRS डिमिनिश होना। जबकि कॉन्केव कर्व में MRS इंक्रीज होगा, इसीलिए ये कर्व हमारे सेगमेंट का हिस्सा नहीं बन सकता। सो इंडिफरेंस कर्व जो है वो कॉन्वेक्स ही होगा, क्योंकि कॉन्वेक्स कर्व पे ही ये कंडीशन फुलफिल होगी, ठीक है। सो consumer equilibrium की कौन सी दो कंडीशंस है? पहली MRS XY is equal to the price ratio and second MRS should be diminishing continuously. ठीक है बच्चों, अब इससे आगे हम बात करेंगे प्राइस एंड सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट्स की, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye now, take care.